Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। पंद्रह मिनट पे निफ्टी का चार्ट आपको दिखा रही हूँ। देखिए कल की वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मान लीजिए मार्केट ये वाला जो लेवल है इसे टेस्ट करता है, मगर यहाँ पे नहीं आता है, इसे टेस्ट नहीं करता है, तो आप मार्केट को कॉल में जाते हुए देखेंगे तो आपके सामने है मार्केट बहुत ही बढ़िया कॉल में गया है। निफ्टी इस समय बिल्कुल ऑल टाइम हाई चल रहा है। देखिए कितना ज़्यादा मार्केट ऊपर की तरफ गया है। तो इसमें आप किस तरीके से ट्रेड ले सकते थे और, और मैंने कहाँ कहाँ ट्रेड्स लिए, मैं आपको उसके बारे में बताना चाहती हूँ। देखिए निफ्टी पाँच मिनट पे आपको ये चीज़ बताना चाहती हूँ। निफ्टी में यहाँ पे मार्केट लास्ट टाइम यहाँ पे छूटा हुआ था मार्केट, उसके बाद आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ी ये लाल डोजी बनी है, नीचे की तरफ गिरा है मार्केट। और ये जो ग्रीन डोजी बनी है, सारा का सारा मार्केट इसकी शेडो में ही कंसोलिडेट होता रहा। That means it's a non trapping zone, it's a that means it's a trapping zone. यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट ली, आपके सामने है, मगर कभी भी इसे रीटेस्ट करने के लिए नहीं आया और यहाँ तक तो गया ही नहीं जो मैंने आपसे कहा था, ठीक है। तो इसमें सपोर्ट ली मार्केट ने और फिर ऊपर ही ऊपर चढ़ता रहा। तो ये जो इस तरीके से बड़ी बड़ी डोजी बन जाती है ना, इनकी बड़ी वैल्यू है, बहुत वैल्यू है इनकी। ये एक नो ट्रेडिंग जोन हो जाता है। आप देखेंगे जैसे ही इसका मार्केट ने क्या किया, ब्रेकआउट दिया, ये जो ग्रीन कैंडल आपको दिखाई दे रही है ये वाली, इसकी मदद से जैसे ही ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट हुआ, और ये एक डब्लू पैटर्न भी है, अभी आपको तीन मिनट पे दिखाऊंगी तो ये डब्लू पैटर्न दिखाई देगा आपको। मैंने Telegram पे भी शेयर किया था कि मार्केट इस समय ग्रीन पैटर्न बना रहा है, मतलब डब्लू पैटर्न बना रहा है, सॉरी। और उसका ब्रेकआउट हुआ, फिर उसके बाद रीटेस्ट हुआ, डब्लू मिडल पे रीटेस्ट हुआ और फिर तो मार्केट ऊपर ही ऊपर है। आज के दिन का हाई का इसने ब्रेकआउट दिया है। और चूंकि मार्केट यहाँ पे एकदम से ऐसे करके गया था, इस तरह से गया था, तो ऑब्वियसली ये एकदम से इस तरीके से नहीं देगा। फिर यहाँ पे इसने टाइम पास कराया, कंसोलिडेशन कराया, जिससे कि एसएल क्रिएट करवाए, और फिर इसने अच्छा खासा ये आ, अच्छी तरह से मार्केट चलाया। देखिए एक सपोर्ट लेवल यहाँ पे भी देखिए, पिछले दिन मार्केट में कितनी ज़्यादा बाइंग आई थी और आज भी मार्केट ने यहाँ से बाइंग का सपोर्ट लिया है। बस आपको इसमें ये डिसाइड करना है कि देखिए एक तो ये बहुत अच्छा मार्केट गिरा, एकदम ही जो है मतलब एकदम ही चार पांच कैंडल गिर गई, तीन मिनट का चार्ट है ये, तो आप समझ सकते हैं कि डायरेक्ट एसएल तो है नहीं इसमें, तो मार्केट क्या करेगा, अगर ऊपर जाना है तो घुमाएगा। तो देख लीजिए आप कितना ज़्यादा मार्केट ने यहाँ पे ये इस तरीके से किया है, ठीक है। बस आपको इसमें ये जज आउट करना है कि कोई हाई लेवल की कैंडल देख लीजिए, कोई लो लेवल की कैंडल देख लीजिए। लो लेवल की तो ये रही, अगर लो लेवल की काट रहा है तो यहाँ पे जो एसएल पड़े हैं मार्केट में ये वाले लेगा। और अगर कोई हाई लेवल की कैंडल देख लीजिए, मान लीजिए ये देख लीजिए, या ये आप कहेंगे अगर बाद में आई है तो ये कैंडल देख लीजिए, ये भी डोजी कैंडल्स हैं, इनका हाई कटता है या सबसे ज़्यादा अच्छी ये कैंडल देखिए, ये वाली देखिए, जैसे ही इसका हाई कटता है तो क्या इसका वो होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए, ये होना चाहिए, क्योंकि मार्केट यहाँ पे रिजेक्ट हो रहा है। तीसरी बार भी मार्केट यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, अब तो और भी ज़्यादा सेलर की स्थिति बढ़ गई। और अगर मार्केट इस डब्लू मिडल पे सपोर्ट ले रहा है, देखिए कितना अच्छा डब्लू मिडल है, इस डब्लू मिडल पे सपोर्ट ले रहा है तो क्या करना चाहिए मार्केट को? यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी मूव गई है, गई है नहीं गई है, इसकी वजह से यहाँ पे असल खत्म हो गए। तो जब डब्लू मिडल पे भी सपोर्ट ले रहा है तो क्या करेगा, ऊपर की तरफ का ब्रेकआउट देगा, वही मार्केट ने दिया है। आज मुझे चार्ट को समझने में निफ्टी ने ज़्यादा मदद करी थी banknifty के बजाय, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ निफ्टी से बता रही हूँ। देखिए banknifty में भी यही हो रहा है। banknifty में क्या हुआ, यहाँ पे कल का मार्केट खुल रहा बंद हुआ था, यहाँ पे इस फिर अच्छा गिरा, तो आप समझ सकते हैं यहाँ तक तो रीटेस्ट करने आ नहीं सकता। ये कैंडल उठी भी, ये ग्रीन कैंडल उठी तो यहाँ तक रीटेस्ट करके फिर ये इस तरीके से प्राइस नीचे चला गया। यहाँ पे इस लेवल पे बाइंग आ रही थी, इस लेवल पे इसने अपना दोनों पैरों को जमाया, एक अच्छा वाला डब्लू बनाया और फिर ये ऊपर चला गया। अब इसने क्या किया, डब्लू मिडिल पे इतना ज़्यादा कंसोलिडेशन किया और अब क्या करेगा, अगर ऊपर की तरफ का ब्रेकआउट दे रहा है या ऊपर जा रहा है तो देखिए ये रिजेक्शन कैंडल ये रही, ये रिजेक्शन कैंडल ये रही, ये रिजेक्शन कैंडल ये रही, तीनों के इस तरीके से ये जो यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने सेलर बिठाए हैं इन्हें लेगा और कहाँ तक के एटलीस्ट टारगेट देगा, कहाँ तक के, यहाँ तक के तो आपको एटलीस्ट टारगेट देगा ही अगर ऊपर की तरफ चल रहा है तो, ठीक है। और निफ्टी का साथ आप देखते रहिए। इसमें मैं आपको एक ट्रेड और बता देती हूँ जिससे कि आप लोगों को वो हो आ, मतलब अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आए। काफ़ी वॉलेटिलिटी थी आज यहाँ पे। देखिए यहाँ पे जब मार्केट ने ये ट्रैप करना स्टार्ट कर दिया था, ऊपर और नहीं जा रहा था, ट्रैप करना स्टार्ट कर दिया था, उसके बाद मार्केट यहाँ पे इस तरीके से गिरा था। बस आपको इसमें ये देखना है कि मार्केट अगर नीचे आ रहा है, अगर नीचे आ रहा है, ठीक है, मार्केट अगर नीचे आ रहा है तो मार्केट क्या करेगा, इसके एसएल कहाँ है, एसएल तो यहाँ पे है, ठीक है भाई, जिन लोगों ने कॉल लगाई है कॉल वालों के एसएल तो यहाँ पे है ना, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे इस इस कंसोलिडेशन में लोग निकल ही लिए होंगे, मगर अगर इसे बाइंग में नहीं जाना है, अगर इस चार्ट को बाइंग में नहीं जाना है तो एसएल क्या, और यहाँ पे देखिए डबल टॉप बन रहा है यहाँ पे, मतलब इस तरीके से सपोर्ट लाइन बन रही है, तो यहाँ पे मार्केट ने आज सपोर्ट भी लिया। इसे आप ये समझिए चूंकि ये एक डायरेक्ट मूव है इस वजह से यहाँ पे एसएल खत्म है, मगर फिर भी हम ये कह रहे हैं कि अगर इसे नीचे आना है तो ये जो ये एसएल है इसे छोड़ेगा, इसे टेस्ट नहीं करेगा। और अगर ये नीचे आ रहा है और इस चार्ट के अकॉर्डिंग कहाँ पे इसके लिए सपोर्ट होना चाहिए, यहाँ पे सपोर्ट होना चाहिए, तो यहाँ पे इसने ये बनाई है डोजी, ठीक है, यहाँ पे अच्छी खासी डोजी बनाई और जब इस डोजी का इसने ब्रेकआउट दिया तो आप देख सकते हैं कि मार्केट ऊपर की तरफ ही है। तो ये एक इंडिकेशन है कि मार्केट अभी पुट में जाने के मूड नहीं है, क्योंकि मार्केट क्या कर रहा है, ये वाले एसएल छोड़ रहा है। क्योंकि देखिए दूसरी बात इसमें ये भी है कि यहाँ पे भी तो डायरेक्ट मूव है, इतनी अच्छी मूव गई है तो यहाँ पे भी एसएल खत्म है मार्केट में, तो मार्केट इसे टेस्ट नहीं करेगा अगर मार्केट को कॉल में जाना है तो।
इसे टेस्ट नहीं करेगा, ठीक है। इसे यहाँ तक टेस्ट कर सकता है मगर इसे टेस्ट नहीं करेगा अगर इसे कॉल में जाना है तो। ये मैं आपको चीज़ बता रही हूँ और ये चीज़ मैंने काफ़ी जगह पे और अलग-अलग एग्जाम्पल्स के साथ आपको बताई है। चीज़ वही है मगर प्राइस एक्शन के साथ आपको देखना होता है कि यहाँ पे किस तरीके से फिट बैठेगी, ये वाली बात है। देखिए कल के लिए मैं आपको ये बात बताना चाहती हूँ। यहाँ पे आपने ये डब्लू देख लिया है, ये जो डब्लू मिडल है इसका आप ध्यान रखें। अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरता है तो डब्लू मिडल का ध्यान रखें, यानी five two five four two, okay, इसका ध्यान रखें कि प्राइस इस रेंज से ऊपर रहना चाहिए। और यहाँ पे मार्केट एक सपोर्ट लाइन बना रहा है, यहाँ पे सपोर्ट दे रहा है। अगर मार्केट इस लेवल पे five two six eight one इस लेवल से सपोर्ट, सपोर्ट लेके मतलब, अ, ऊपर की तरफ जाता है तो आप इसमें एक ठो-, अ, छोटी डोजी देखकर बाइंग, अ, बाइंग का देख सकते हैं। और इसमें जो है अगर आप बाइंग का देख रहे हैं तो इसमें सबसे पहले आप ये देखिएगा कि मार्केट आपको मतलब लेवल्स में चलता हुआ दिखाई दे। यहाँ पे देखिए मार्केट ने इस तरह लेवल्स बना रखे हैं, देखिए ये वाला लेवल हो गया, ये वाला लेवल हो गया। तो आप पहले ये देखें कि इस लेवल तक के आपको टारगेट मिले, अगर मार्केट इस लेवल से सपोर्ट लेता हुआ आपको दिखाई देता है तो ओके। और डब्ल्यू मिडल का ध्यान रखें, यहाँ पे डायरेक्ट मूव होने की वजह से यहाँ पे मार्केट में एसएल नहीं है और यहाँ पे तो एसएल है ही नहीं। मैं पेन से बता देती हूँ, डायरेक्ट मूव होने की वजह से ना तो मार्केट में यहाँ पे एसएल है और यहाँ तो मार्केट में एसएल होने का मतलब ही नहीं है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है कि मार्केट खुलता कहाँ पे है। देखिए निफ्टी में यहाँ पे तीन मिनट पे आपको चार्ट दिखा रही हूँ, यहाँ पे मार्केट में बाइंग आ रही है। अगर इस लेवल से आपको बाइंग आती दोबारा से दिखाई दे तो आपको सतर्क होने की ज़रूरत है। और बाइंग आ रही है तो आप ऑब्वियसली उसका क्या मंतव्य होगा, यहाँ पे इसका ब्रेकआउट देना ही होगा उसका मंतव्य। और आप देखेंगे कि अगर मान लीजिए इस लेवल से बाइंग आ रही है तो आप देखेंगे कि मार्केट यहाँ के या यहाँ के, ठीक है, इन दोनों जो स्विंग्स बना रखी है मार्केट ने, इनके एसएल छोड़ेगा। देखिए इस लेवल से बाइंग आ रही है तो अगर मार्केट को कॉल में जाना है तो मार्केट इस लेवल के या इस लेवल के फिर एसएल छोड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे मार्केट में डायरेक्ट एसएल नहीं है तो हो सकता है मार्केट जो है इस लेवल के एसएल छोड़े, मतलब यहाँ तक रीच ना करे, यहाँ तक रीच ना करे। जैसे यहाँ पे, अ, बाइंग आ रही है तो थोड़ा सा यहाँ तक टेस्ट करने के लिए आ जाए और फिर ऊपर चला जाए, ये वो पॉसिबिलिटी है मार्केट में। या फिर ये पॉसिबिलिटी भी है कि इस लेवल से मार्केट अच्छी बाइंग ले ले, एक बार फिर बाइंग ले ले और फिर आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे। ये भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, इसलिए थोड़ी सी उसे वो करनी पड़ेगी, अ, कश्मकश करनी पड़ेगी। यहाँ पे ये जितने भी लोग बाइंग कर रहे हैं ना, इनके सबके एसएल यहाँ पे हैं, ठीक है, सबके एसएल यहाँ पे हैं। तो अगर मार्केट, जैसे मैंने आपको अभी एग्जांपल बताया था, इसका banknifty का ये एग्जांपल बताया था, ये वाला, ये जो ये वाला एग्जांपल बताया था मैंने, यही एग्जांपल यहाँ पे सॉर्ट आउट हो रहा है। मार्केट में आपको इस लेवल से बहुत ज़्यादा बाइंग आती दिखाई दे रही है, तो इन सबके एसएल कहाँ होंगे, इन सबके एसएल यहाँ पे होंगे।
तो मार्केट आपको एसएल छोड़ता हुआ दिखाई देगा या फिर थोड़ा बहुत ट्रैप करता हुआ और फिर ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। ये सीन इसमें दिखाई दे सकता है। इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये जो ट्रेडिंग जोन है, ये जो जोन है, ये नो ट्रेडिंग जोन है, इसमें आप थोड़ा सा संभल के रहें। और ये है आ, मैं आपको इससे बता देती हूँ, 23840 से लेके 23840 से लेके और 23824 तक, 23,824 तक। ओके, इस जोन पे आप थोड़ा सा सतर्क रहें। और मार्केट में यही स्थिति, ये चार्ट ही ऐसा है इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ, यही स्थिति देखिए इस लेवल पे भी बन रही है। ये लेवल क्या है? ये लेवल है जी तेईस हज़ार आठ सौ छः, तेईस हज़ार आठ सौ छः पे अगर मार्केट आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे, यहाँ कहीं ओपन हो जाए, मगर यहाँ के एसएल ना ले, मगर यहाँ के एसएल ना ले, ये है twenty three thousand seven hundred ninety one, तो आप इस पर ज़रूर से ज़रूर देखें कि ये कॉल की तरफ जाएगा। थोड़ा सा आपको इस तरीके से देखना पड़ेगा कि मार्केट किस लेवल से बाइंग उठा रहा है, सपोर्ट कहाँ से ले रहा है। बात सारी की सारी इसमें यह है कि देखिए नीचे एसएल नहीं है, अगर यहाँ कहीं खुल रहा है तो मार्केट कोशिश यही करेगा कि किसी जोन से सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश करूँ। ठीक है, अगर ज़्यादा ही ऊपर खुल गया तो आपको वो तो करंट जो प्राइस एक्शन बना होगा उस हिसाब से देखना पड़ेगा। ठीक है, तो आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप Telegram पे हमारी एक्टिविटी चेकआउट कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पहली बार देख रहे हैं तो please subscribe the channel. Telegram में मैंने मार्केट आवर्स के दौरान वीडियो डाल रखा है, आप जाके उसे भी चेकआउट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी लर्निंग अच्छी होती है।